नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 6 अक्टूबर 2022। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास में जो इश्यूज हैं उसमें पहला तो है Election Commission of India ने ट्यूसडे को एक लेटर इशू किया है जिसमें ये बोला गया है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ इलेक्शंस के टाइम पे जो भी प्रोमिसेस करती हैं उन प्रोमिसेस को फुलफिल करने के लिए उनके पास में क्या प्रोग्राम है, किस तरीके का पूरा मतलब उनका टारगेट रहेगा जब वो इलेक्शन जीत करके अगर सरकार में आती हैं तो तो उनको पहले ही वो चीज़ बतानी पड़ेगी। तो इसको लेकर के यहाँ पर बहुत से कंसर्न्स रेज हो रहे हैं, वो हम समझेंगे। ठीक है, दो आर्टिकल से दोनों को एक साथ लेकर के, और एक जो medical termination of pregnancy act है ना, उसके अंडर में अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा एक पॉइंट बोला गया है कि जो Marital rape के बेसिस पे जो प्रेगनेंसी हुई है उसको भी अबॉर्ट कराया जा सकता है। इसका मतलब Marital rape को यहाँ पर लीगैलिटी के तौर पे कंसिडर किया जा रहा है, या फिर ये कह दो कि इंडियन पीनल कोड के अंडर में जो एक एक्सेप्शन के तौर पे कंसिडरेशन मिलता है कि हाँ जी Marital rape को आप क्राइम की तरह नहीं ले सकते आईपीसी के अंडर में, तो उस पॉइंट का यहाँ पर ये निकल के आ रहा है कि medical termination of termination of pregnancy act जो है, एमटीपी एक्ट है, इसमें सीधा ये पॉइंट निकल के आ रहा है सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से कि अगर Marital rape के बेस जोर ज़बरदस्ती करके अगर बच्चा कंसीव हुआ है तो उस केस में बच्चे वो जो फीटस है उसको अबॉर्ट करवाना अलाउ किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर Marital rape को लीगैलिटी मिल रही है पर एक नैरो पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अभी तक Marital rape को एक क्राइम के तौर पे कंसिडरेशन नहीं मिल रहा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक दो पॉइंट्स हैं वो हम जानेंगे। फर्स्ट है Political Plunge. Political Plunge का मतलब राजनीति में किस तरीके से बैकफुट पे आना या फिर डिक्लाइन करना। बेसिकली पॉइंट यहाँ पर Election Commission of India के लिए है। देखो आर्टिकल 324 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है कि पार्लियामेंट हो, स्टेट लेजिस्लेचर हो, प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, इनके इलेक्शंस को सुपरिंटेंडेंट करना, डायरेक्शन देना और इलेक्शंस को कंट्रोल करना, ये सारी जो पावर्स हैं वो किस में कॉन्स्टिट्यूट है, किसको दी हुई है, इलेक्शन कमीशन को। ठीक है, और उन्हीं पावर्स के बेसिस पे Election Commission of India अपनी एक्सरसाइजेस कंडक्ट करता है। ठीक है, देखा जाए तो 1990 के दशक दशक से पहले जब सिंगल पार्टी डोमिनेंस रहती थी मोर और लेस, केवल जनता पार्टी का टाइम छोड़ दो 1977 से 1980 का, ठीक है, बाकी अगर टाइम वक्त ज़्यादातर देखा जाए तो कांग्रेस की डोमिनेंस रही 1989 तक। ओके, तो वो सिंगल पार्टी डोमिनेंस रहने के टाइम पर इलेक्शन कमीशन जो था वो इतना ओपनली इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर पाया जितना कि 1990s के टाइम पर काम किया, क्योंकि 1990s में अगेन क्या हुआ जी, अगेन तो मतलब क्या, नाइनटीन नाइन्टीज़ में कोalition गवर्नमेंट्स बनी, वीक गवर्नमेंट्स बनी, कोई भी इतनी स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट नहीं बनी थी, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में Election Commission of India ने अपने आप को री एनर्जाइज किया था नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे। और आज के टाइम पे जिस तरीके से हम हमारी डेमोक्रेसी के लिए बोलते हैं ना कि India is a successful democracy, तो उसके पीछे Election Commission of India का फ्री एंड फेयर मैनर में काम करना बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, ठीक है। तो ऐसे में एक न्यूट्रल कह सकते हैं ना कि न्यूट्रल बॉडी की तरह रोल प्ले करना बहुत इंपॉर्टेंट रहा है कि हाँ जी, जो इनकम्बेंट या फिर रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी है उसका फेवर ना करते हुए एक बैलेंस बना करके चलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक कहते हैं ना कि एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन के लिए Election Commission of India जैसी इंस्टीट्यूशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो न्यूट्रली काम करें। अब देखो बात ऐसी है कि एक इंस्टीट्यूशन की क्रेडिबिलिटी और कब कैसे बनती है। जैसे इलेक्शन कमीशन की हमने बात की, neutral free and fair elections conduct कराए, पर अगर बात करें कोई भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन की क्रेडिबिलिटी या एक्सेप्टेबिलिटी कब बनती है, जब वो अपने लिमिट्स में ऑपरेट करे, ठीक है। हर एक इंस्टीट्यूशन की अपनी ऑपरेशन की लिमिट होती है कि हाँ जी इस लिमिट से बाहर वो ना जाए। पर यहाँ पर सवाल क्या है, बोले ये जो बाउंड्रीज हैं ये Election Commission of India ने क्रॉस कर दी। कैसे? अभी ट्यूसडे को जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए एक लेटर प्रपोज किया है Election Commission of India ने, और उसमें क्या कहा है कि जो भी इलेक्शंस के टाइम पे प्रोमिसेस पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा किए जाते हैं उनको फुलफिल करने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ डिटेल देंगी कि वो कहाँ से तो रिसोर्स अरेंज करेंगी और कहाँ कहाँ पर कितना क्या उनका पैसा खर्च होगा और इसका फिस्कल स्पेस पर कितना इम्पैक्ट जाएगा जब वो सरकार बना लेंगी, ठीक है। अब राइटर जो है, एडिटर है, वो सीधा बोल रहे हैं, बोले यहीं पर एक इशू आ गया जो कि Election Commission of India के जो खुद के हाई स्टैंडर्ड्स हैं उनको मेंटेन करने में इलेक्शन कमीशन जो है वो फेल होता हुआ दिखाई दे रहा है। कैसे? एक सिंपल सी बात है, जब इलेक्शन के लिए पॉलिटिकल पार्टीज डिबेट करती हैं या फिर पॉलिटिकल लीडर्स अलग अलग जगह पे जाके स्पीच देते हैं, तो रूलिंग पार्टी है उसके पास में तो देखो आज के टाइम पे देखा जाए तो फंडिंग बहुत अच्छी खासी आ रही है, और वहीं पर अगर ऑपोजिशन पार्टीज की बात करें तो उनके पास में फंडिंग की है शॉर्टेज, ठीक है। जहां पर बीजेपी की बात करें वहां पर कई सौ करोड़ रुपए का उनके पास में कलेक्शन है, जबकि वहां पर दूसरे नंबर की जो सबसे ज़्यादा कलेक्ट मतलब एक तरीके से फंडिंग कलेक्ट करने वाली जो पॉलिटिकल पार्टी है that is Congress. Congress के पास में फिफ्टी सिक्सटीज़ के अंदर ही करोड़ में आप देखोगे पचास साठ करोड़ या सत्तर करोड़ के लगभग कलेक्शन का सिस्टम समथिंग देखने को मिला है इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम के बेसिस पे अगर देखा जाए तो। इसमें पॉइंट क्या आ रहा है कि रूलिंग पार्टी तो भाई जब भी कोई अपनी स्कीम अनाउंस करेगी उस स्कीम के लिए उनके पास में पहले से कैलकुलेशन होगी और उनके फंड्स भी दिखाई देंगे कि हाँ जी देखो हमारे पास में इतना रेवेन्यू आ रहा है, इतना पैसा ये हो जाएगा, इस तरीके से हम कर लेंगे हमारी स्कीम्स को फुलफिल। जबकि दूसरी तरफ जो ऑपोजिशन पार्टीज है वो अगर कोई भी स्कीम को अनाउंस करें या कोई भी प्रोग्राम अगर वो अनाउंस करें कि हम अगर सरकार में आ जाएंगे तो हम इस तरीके से हमारा काम कर लेंगे। फॉर एग्जांपल कांग्रेस ने 2019 इलेक्शंस के टाइम पे न्याय स्कीम को अनाउंस किया, या फिर हम कह दें कि जहाँ जहाँ पर भी आम आदमी पार्टी इलेक्शन लड़ने जाती है वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की सब्सिडी की ऋण की बात करती है। तो वहाँ पर पॉइंट क्या निकल के आ गया कि भाई रूलिंग जो इनकम्बेंट पार्टी है वो तो अपना प्लान अच्छे से बता देगी क्योंकि उनके पास में तो ऑलरेडी है काम करने का तरीका और फंडिंग भी अच्छी खासी आ रही है, पर जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनको अनकंफर्टेबल आपने बना दिया ये लेटर इशू करके कि भाई वो कैसे अपना प्लान बताए, जबकि हमें पता है कि इलेक्शंस के टाइम पे जो भी पॉलिसीज या जो भी स्कीम्स अनाउंस की जाती हैं वो वोटर्स को रिझाने के लिए की जाती है, जो कि इनकम्बेंट पॉलिटिकल पार्टी जो रूलिंग पार्टी है वो भी करती है, अपोजिशन पार्टी भी करती है। तो ऐसी परिस्थितियों में अगर अपोजिशन पार्टी जिनके पास में अभी नई, अब वो अपनी सरकार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे आप पहले ही ये पूछ लो कि अच्छा ठीक है आप ये बताओ ये स्कीम अगर लॉन्च कर रहे हो तो बताओ आपके पास में पूरी डिटेल क्या क्या है, कितने लोगों को फायदा होगा, क्या होगा। तो ये बोले डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। अच्छा, ये मुद्दा हाईलाइट क्यों हो रहा है? ये मुद्दा इसलिए हाईलाइट हो रहा है कि फ्रीबीज का जो मुद्दा अभी हाईलाइट हुआ है ना, उसको लेकर के कि भाई कुछ पॉलिटिकल पार्टीज हैं या सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपने हिसाब से इस तरीके से इलेक्शंस में प्रॉमिसेस कर देती हैं जो कि प्रैक्टिकली बाद में पॉसिबल ही नहीं हो पाती है। तो ऐसे में उनकी अकाउंटेबिलिटी पहले ही फिक्स कर दी जाए। पर यहाँ पर पॉइंट क्या है कि भाई जब पॉलिटिकल पार्टीज जब इलेक्शन में खड़ी होती है ना, तो उनको अपने मैनिफेस्टो के बारे में केवल शॉर्ट टर्म प्लान लेकर के चलना नहीं होता है, उनके पास में अपने खुद के एजेंडाज होते हैं लॉन्ग टर्म के, और लॉन्ग टर्म एजेंडाज हो सकते हैं कि वो अचीव करने में पाँच साल भी लग जाए तो दस साल भी लग सकते हैं। तो ऐसे में आप उनसे एकदम एक्यूरेटली अगर एनालिसिस मांगोगे कि हाँ जी स्कीम के लिए आपके पास में क्या प्लानिंग है, तो वो बोले कहीं ना कहीं Election Commission of India का इंटरवेंशन है जहां पर फ्री फ्रीली पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के खिलाफ में अपनी बातें बोल करके अपनी पॉलिसीज को अनाउंस करके वोटर्स को अपनी तरफ रिझा सके। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये डिसीजन वोटर्स का होना चाहिए। Election Commission of India को यहाँ पर ये जो अनाउंसमेंट किया है इसको लेकर के एडिटर और राइटर्स का कंसर्न यहाँ पर क्लियर होता है। सुप्रीम कोर्ट ने जब ये फ्रीबीज का मुद्दा है तो सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करने की बात की थी। उस कमेटी में Election Commission of India ने यह कह के मना कर दिया कि जी एक तो सबसे अब डिक्लाइन ही कर दिया कि हम लोग पार्ट नहीं लेंगे कमेटी में, जो भी सुप्रीम कोर्ट अपनी तरफ से फ्रीबीज के तौर पे फ्रीबीज को एनालाइज करने के लिए, फ्रीबीज को डिफाइन करने के लिए जो भी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में Election Commission of India के द्वारा एक एफिडेविट भी सबमिट किया गया था कुछ दिनों पहले। उसमें क्या कहा था Election Commission of India ने कि भाई अगर फ्रीबीज को हम डिफाइन करें तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि किसको तो फ्रीबी बोला जाएगा, किसको आप बोलोगे कि हाँ जी ये तो वेलफेयरिज्म किससे संबंधित स्कीम है, है कि नहीं? क्योंकि सोसाइटी, इकोनॉमी, इक्विटी, इन पे या फिर आप देखो सिचुएशन पे या टाइम पे, ये सारी चीज़ें मिला करके एक फ्रीबी को या एक स्कीम को कहीं पे फ्रीबी के तौर पे फील करवाती है तो वही स्कीम दूसरी जगह पे एक, एक तरीके से सपोर्टिव काम करती है। फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जैसे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना पे सवाल उठाया जाता है कि ये फ्रीबी के तौर पे यूज़ किया जाता है, पर सवाल ये है कि वही स्कीम अगर गरीबों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखी जाए तो कितनी बेनिफिशियल है, और वही स्कीम अगर जो मिडिल क्लास है या फिर जो अपर क्लास है उनके हिसाब से देखा जाए तो वो ऑब्जेक्ट करेंगे कि भाई कैसे फ्री में बांट रहे हो, हम तो हमारा टैक्स दे रहे हैं इतना मुश्किलों से। दूसरी तरफ सेंटर दिल्ली की गवर्नमेंट के द्वारा जो बिजली की बात की जाती है, जैसे आज एडवर्टीजमेंट भी है कि भाई सब्सिडाइज्ड इलेक्ट्रिसिटी जिसको चाहिए वो मिस कॉल कर दे, नंबर वंबर समथिंग दिया उन्होंने। तो पॉइंट यहाँ पर क्या निकल के आ रहा है कि वहाँ पर पर्सपेक्टिव देखने को होता है, आप डिफाइन नहीं कर सकते, एक रिजिड डेफिनेशन नहीं दे सकते कि किसको आप फ्रीबी बोलोगे और किसको फ्रीबी नहीं बोलोगे। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया। अब सवाल यहाँ पर राइटर क्या बोल रहे हैं कि Election Commission of India आज तो इस कमेटी में पार्टिसिपेट करने से मना कर रहा है, दूसरी तरफ ये बोल रहा है Election Commission of India कि जी हम तो फ्रीबीज की डेफिनेशन हम एक्यूरेटली दे नहीं सकते, जो कि एकदम वाजिब बात है, क्योंकि फ्रीबी आप किसको कंसिडर करोगे वो आपके कंटेक्स्ट पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो वो चीज़ डिफाइन करना बहुत मुश्किल है अपने आप में, तो वहाँ तो ठीक है, पर कमेटी में मेंबरशिप नहीं लेना और फिर जब मुद्दा आएगा कि हाँ जी जजमेंट देना है कि क्या फ्रीबी है और कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशन दे दी है, फिर Election Commission of India अपना रोल वहां पर अख्तियार करेगा कि हाँ जी हमारा रोल अब आ गया, तो बोला election commission of India guilty साबित हो जाएगा कि जब कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी सुप्रीम कोर्ट ने उस टाइम पर Election Commission of India को पार्टिसिपेशन देना चाहिए था, उस टाइम पे तो दिया नहीं, और अब आज जजमेंट की बात आ गई कि हाँ जी किस किस पॉलिटिकल पार्टी ने क्या यहाँ पर अपनी तरफ से अनाउंसमेंट किया और कितना उन्होंने ये बताया कि हाँ कैसे रिसोर्सेज अरेंज होंगे, क्या इसका फिस्कल फॉल आउट होगा, क्या इसका असर पड़ेगा पूरी इकोनॉमी पे, तब election commission of India judgement के तो जजमेंट देने के लिए आ जाएगा। तो बोलो वो चीज़ वहाँ पर Election Commission of India पे एक सवाल उठा देगी, इसलिए Election Commission of India को कमेटी में पार्टिसिपेट करना चाहिए। दूसरी अगर बात करें तो ये फ्रीबीज का मुद्दा कब हाईलाइट हुआ था, जब जुलाई में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके द्वारा ये बात कहा गया था, बोले रेवड़ी कल्चर बहुत ज़्यादा चल रही है। पर मुद्दा क्या है जी, सीधी सी बात है, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में जो कंपटीशन होता है वो लेकर के वोट्स वोटर्स को लुभाने के लिए ही तो होता है। अब वोटर्स को लुभाने के लिए अगर वोट मांगे जाते हैं तो एक पॉलिटिकल पार्टी एक प्रॉमिस करती है तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी उस पहली पॉलिटिकल पार्टी के प्रॉमिसेस को डिफाई करने की कोशिश करेगी और खुद एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ नया ऑप्शन लाने की कोशिश करेगी। और ये ही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है डेमोक्रेसी में वोट मांगने के लिए। तो ऐसी परिस्थितियों में रेवड़ी कल्चर किसको बोला जाएगा, किसको नहीं बोला जाएगा, रेवड़ी बट रही है कि नहीं बट रही है, डिफाइन करने में बहुत बड़ा डिबेट अभी चल पड़ा है। अब देखो बात ऐसी है कि Election Commission of India को जो क्रेडिबिलिटी मिली है, जो हमारा विश्वास मिला है सिटीजन्स का या वोटर्स का, वो चीज़ कहीं ना कहीं यहाँ पर क्वेश्चन में आ जाती है जब Election Commission of India जो है incumbent that means ruling party को तो फेवर में लेने की को फेवर कर रहा है और जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनको डिसएडवांटेज की तरफ लेकर के जा रहा है। कैसे कि भाई अनाउंस करो आप अपनी डिटेल्स। तो इसमें प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? प्रॉब्लम तो अपोजिशन पार्टीज को आ रही है जिनके पास में फंडिंग की कमी है, वो कैसे अपनी पॉलिसीज को या स्कीम्स को जस्टिफाई कर पाएंगी, या जस्टिफाई करेंगी भी तो कैसे डिटेल देंगी। ये तो एग्जैक्टली ऐसे ही हो गया जैसे कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स अनाउंस किए जाते हैं जो भी कोई कंपनी अगर मार्केट में अपने शेयर्स लॉन्च करती है। आगे हम आर्टिकल में देखेंगे, आगे वाले में यही चीज़ बताई जा रही है। सो ओवरऑल अगर देखा जाए तो रूलिंग पार्टी को फेवर करना और अपोजिशन को डिसफेवर करना, बोले ये ठीक नहीं है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें। दूसरी, लोगों के जजमेंट पे छोड़ो ना, लोग डिसाइड कर लेंगे कि भाई किस पॉलिटिकल पार्टी को हमें वोट देना है किस पे नहीं, क्योंकि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन पॉलिटिकल पार्टीज को लोग अच्छे से जानते हैं, है ना, कि भाई कौन सी पॉलिटिकल पार्टी कितना काम कर सकती है, और एक सिचुएशन बनती है, सिचुएशन के हिसाब से ऑटोमेटिकली काम होने शुरू हो जाते हैं। जैसे करप्शन का मुद्दा आया था, जैसे आप देख सकते हो कि 2014 के इलेक्शंस की बात कर रहा हूँ, करप्शन का मुद्दा बहुत हाईलाइटेड था, two G scam, coal scam, पता नहीं कौन कौन से स्कैम हाईलाइट होते, सी डब्ल्यू जी स्कैम जो थे वो आ गए थे, हाईलाइट हुए थे। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ में जो रिलेशनशिप थी वो एकदम टेंस थी, पर उसके बावजूद भी कोalition गवर्नमेंट होने की वजह से एक्शंस नहीं ले पाए थे। तो वो जो नेशनलिज्म का माहौल था उसने फिर बीजेपी को जिता दिया। और आज की परिस्थितियां अगर देखी जाए तो सिचुएशन में आप खुद देख सकते हो कि लोगों को पता है कि भाई बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो इन मुद्दों की जब इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी तो इनकम्बेंट पॉलिटिकल पार्टी को अपने आप हटाने के लोग लोग डिसाइड कर देंगे। बट डेमोक्रेसी की मेन जो थीम है that is कि भाई किंग को इलेक्ट करने का राइट भी होना चाहिए, आई मीन रूलर को इलेक्ट करने का राइट भी होना चाहिए, और रूलर से सेटिस्फाई नहीं है तो रूलर को हटाने का पावर भी डेमोक्रेसी में अवेलेबल है। तो बोले ये लोगों पे छोड़ दो, चेक एंड बैलेंस लगाना, या फिर ये कहो कि भाई फिस्कल स्पेस कितना है, या फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी कोई भी स्कीम को अगर इंप्लीमेंट करे तो कितना उनकी रेवेन्यू कलेक्शन हो रही है, कितना खर्चा हो रहा है। बोले इसके लिए इंस्ट्रूमेंट्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, गवर्नेंस में डिसिप्लिन लाने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लेजिस्लेचर में ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है। यहाँ पर Election Commission of India को इतना इंटरवीन करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। तो एडिटर लास्ट में एक ही चीज बोल रहे हैं कि देखो Election Commission of India के लिए इस, इस जगह पे कोई स्पेस है नहीं, इसलिए खुद की स्टेप्स को रिट्रेस करने की जरूरत है कि हाँ कहले कैसे पहले Election Commission of India ने अपनी क्रेडिबिलिटी गेन की थी। तो ये यहाँ पर पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं। नेक्स्ट वही कंटेंट है, is a manifesto an IPO.
ये आर्टिकल आप देख सकते हो यहाँ पर वैद्यनाथन अय्यर, पी वैद्यनाथन अय्यर जी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। देखो पॉलिटिकल पार्टीज को जिस तरीके से अभी Election Commission of India के द्वारा लेटर इशू किया गया है, वो ऐसा लग रहा है जैसे कि एक कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में अपने शेयर्स लॉन्च करना चाह रही है, तो उनको पूरी डिटेल देनी पड़ती है रेगुलेटर को, सेबी को, कि हाँ जी हम आईपीओ लॉन्च कर रहे हैं, हमारे पास में ये प्रोग्राम है, इस तरीके से इन्वेस्टर्स को हम रिटर्न कर देंगे अगर कंपनी कहीं पर भी अगर इन, फेल होती है तो। कुल मिलाकर के बिजनेस इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी डिटेल्स शेयर करनी पड़ती है। तो बोला ऐसा ही कुछ सिनेरियो अभी देखने को मिल रहा है जहां पर Election Commission of India ने इंडिया की पॉलिटिकल पार्टीज को ये कह दिया कि आप अपने मैनिफेस्टो में जो भी प्रोमिसेस करो उन प्रोमिसेस को फुलफिल करने के संबंधित पूरी डिटेल्स हमें प्रोवाइड कर दो। तो बोले ये तो आईपीओआइजेशन हो गया कि इन इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जिस तरीके से लॉन्च की जाती है, पहली बार शेयर शेयर मार्केट में एक कंपनी उतरती है और फिर वो शेयर्स लॉन्च करती है। तो बोले ये चीज़ एक आईपीओ लॉन्च करना किसी कंपनी के द्वारा और एक मैनिफेस्टो डिक्लेयर करना किसी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा, बोलो दोनों में बहुत फर्क है, है कि नहीं? क्योंकि आप यहाँ पर कोशिश कर रहे हो कि फाइनेंशियल कॉस्ट के ऊपर ध्यान दे रहे हो, पर एक डेमोक्रेसी की अगर हम बात करें तो मैनिफेस्टो एक पॉलिटिकल पार्टी का विजन डॉक्यूमेंट होता है जो कि उस पॉलिटिकल पार्टी को तब तक गाइड करता है जब तक पॉलिटिकल पार्टी रूलिंग है, जब तक वो सरकार में रहती है। एक ऑब्जेक्टिव एलिमेंट होता है जिससे कि वो अपने ओरिएंटेशन को डिफाइन कर सके कि जी हमने चुनाव के टाइम पे ये ये बातें बोली थी, उन उन मुद्दों को लेकर के वो पॉलिसीज बनाते रहेंगे, स्कीम चलाते रहेंगे आगे से आगे। तो यहाँ पर कोई बिजनेस नहीं है कि हाँ जी आपके पास में पूरी एक डेटा बुक या बैलेंस शीट अवेलेबल है और उसके बेसिस पे आपने शेयर्स लॉन्च कर दिए। यहाँ पर इमोशंस भी है, यहाँ पर एक मूड भी है जनता का, यहाँ पर ज़रूरतें भी हैं, यहाँ पर सिचुएशन भी है। ये सारी चीज़ें मिलकर के इतना कॉम्प्लेक्स बना देती हैं कि कोई पॉलिटिकल पार्टी अपनी स्कीम्स के बारे में पहले से डिटेल आउट कर दे। क्योंकि हम कितनी बार देख चुके हैं कि कोई भी स्कीम अगर पॉलिटिकल पार्टी जो रूलिंग है वो लेकर के आती है और वो सारी स्कीम सक्सेसफुल हो, ऐसा नहीं होता है, है कि नहीं? बहुत सारी कमियां रहती हैं, क्योंकि हमेशा हमें पता है कि सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल लैंडस्केप के पॉइंट ऑफ व्यू से अंडरस्टैंड किया जाता है कि कौन सी स्कीम कहां पर कितना क्या परफॉर्म करने वाली है। तो मुद्दा आपको पता है फ्रीबीज का। तो देखा जाए तो इंडिया में आज के टाइम पे डेवलपमेंट की स्टेटस की अगर बात करें, गरीबी का भी हमने कल परसों एक्सप्लेन पेज पे डिस्कशन किया था कि अच्छी खासी गरीबी अभी भी अराउंड ट्वेंटी परसेंट पॉपुलेशन हमारी गरीबी के अंडर में है। इसके अलावा अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो पिछले हमारे यहाँ पर भी तीस चालीस पैंतालीस सालों में हाईएस्ट लेवल पे पहुंच गई थी दो हज़ार उन्नीस में, और अभी भी जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो इतनी ज़्यादा अंडर कंट्रोल नहीं है ये जितनी की पहले हुआ करती थी, ठीक है। इसके अलावा इनइक्वालिटीज़ की इन तीनों एस्पेक्ट्स को हमने एक्सप्लेन पेज पे रिसेंटली कल परसों में डिस्कस किया था, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, आप उसको जरूर देख लेना। पर पॉइंट यहाँ पर क्या आता है कि जब इंडिया के स्टेटस को देखते हैं और स्कीम्स के इंप्लीमेंटेशन को देखते हैं तो ये जो वेलफेयरिज्म के लिए जो स्कीम चलाई जाती है directive principle of state policy को इंप्लीमेंट करने के लिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर्थ को इंप्लीमेंट करने के लिए, तो उसका असर सीधा पॉलिटिकल इकोनॉमी पे पड़ता है कि कैसे हम पॉलिटिक्स के through political parties economical activities को प्रमोशन दे, जिससे कि एक कॉमन इंडियन प्रॉस्पेरिटी की तरफ बढ़ सके। बोला उन चीज़ों को हम एकदम से डिस्कार्ड नहीं कर सकते। और even Election Commission of India ने खुद ने ये एडमिट किया है कि फ्रीबीज को डिफाइन करना नियर टू इम्पॉसिबल, क्योंकि फ्रीबीज जो है वो सब्जेक्टिव है, ओपन टू इंटरप्रिटेशन। आप किस धड़े से, किस सोसाइटी के सेक्शन के किस सेक्शन, सॉरी सोसाइटी के किस सेक्शन से आप बिलोंग करते हो, वो आपका इंटरप्रिटेशन डिसाइड करेगा कि वो फ्रीबी है कि या फिर वो ज़रूरत है। और ये सब्जेक्टिविटी शो हो रही है कि आप अपने हिसाब से सोच करके डिसाइड करोगे। तो यहाँ पर डेफिनेशन तो ऑब्जेक्टिविटी शो करती है कि हाँ जी ये काम हो गया तो इसके बाहर का जो भी होगा वो सारा फ्रीबी कंसिडर होगा, है कि नहीं। तो हम क्लियर कट जवाब दें, Election Commission of India ने खुद ने हाथ खड़े कर लिए यहाँ पर, ठीक है। जैसे ये मुद्दे उठते रहते हैं, दिल्ली में गरीबों को जो इलेक्ट्रिसिटी बिल में वेवियर मिलता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी हाईलाइट कर दिया। तमिलनाडु में बीपीएल फैमिलीज़ हैं, उनको आप देख सकते हो कि टीवी के केबल कनेक्शन दिया गया है। डिजिटल इंडिया के अंडर में गवर्नमेंट जो है वो गाँव में ब्रॉडबैंड कनेक्शन देने की बात कर रही है, या फिर लड़कियों को साई बाइसिकल दी जाती है। बोले इनके अलग अलग एस्पेक्ट्स देखे जाते, जिनको मिला है ना ये बेनिफिट उनके लिए, और जिनको नहीं मिला या फिर जो लोग दूर से देखते हैं उनके लिए, दोनों के लिए एक ही चीज़ अलग अलग। वही बात है कि सिक्स लिखो, आप इधर से देखो, मैं इधर से देखता हूँ, मुझे छः दिख रहा है, आपको नौ दिखेगा, तो उस पॉइंट वो एक पॉइंट ऑफ व्यू का डिफरेंस है, ठीक है। और ये चीज़ देखो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी समझता है, ये कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल और मतलब कैग जो है कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, वो भी समझते हैं कि भैया किस तरीके से देश में काम होता है। तो ये चीज़ें Election Commission of India को भी अंडरस्टैंड करनी होगी और वो जानते भी हैं, ठीक है। पर सवाल क्या आता है कि ये जो शुरुआत कर दी गई है कि पॉलिटिकल पार्टीज को इस तरीके से गाइड करने की कि भाई आप अपनी स्कीम्स को जो भी आप लेकर के आ रहे हो मैनिफेस्टो में, उनको इंप्लीमेंट करने से रिलेटेड आप अपना ड्राफ्ट पहले रिलीज करोगे, कैसे कैसे आप अपने हिसाब से काम करोगे। तो बोले ये तो कंपनियों को जैसे ट्रीटमेंट मिला है ना वैसे ट्रीट करने की कोशिशें की जा रही है, जो कि ठीक नहीं है, क्योंकि डेमोक्रेसी एक अलग सिस्टम है और कॉर्पोरेट वर्ल्ड एक अलग सिस्टम है। इसके अलावा ये आपको ऑलरेडी बताई दिया, इसमें मेन मेन पॉइंट से उठा रहा हूँ मैं, ठीक है ना, क्योंकि आप पूरा आर्टिकल देखोगे फिर उसमें आपको पता पड़ जाएगा कि हाँ जी क्या चीज़ है, काम काम की चीज़ें हैं वही हाईलाइटेड है, ठीक है। अब इसमें ये वाली बात मैंने ऑलरेडी बता दी, फ्रीबीज को डिफाइन करना, ये सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन ने अपनी तरफ से आ, कह दिया कि भाई ये डिफाइन करना बहुत मुश्किल है। दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टीज़ को अगर हम ये बात कहें कि मान लो कि इंप्लीमेंट करना भी है, Election Commission of India का जो ये लेटर अभी इशू किया गया उसके हिसाब से, तो सबसे पहले तो वो देखेंगे कि खर्चा कहाँ से कम कर सकते हैं, किस एसेट्स को हम, किन एसेट्स को हम बेच सकते हैं। तो बोले इस तरीके से वो केवल इकोनॉमिकल मैनेजमेंट में ही लग जाएंगे, ठीक है।
जनता के साथ में इंटरेक्ट करना, अपनी रिलीज करना, उनके अंदर उनको फिर अपना काम करने में जोर आएगा, ठीक है। जबकि जो पॉलिटिकल पार्टी रूलिंग है उस पॉलिटिकल पार्टी के पास में तो फंडिंग की शॉर्टेज है होगी नहीं, तो वो वैसे अपने हिसाब से बड़े डीप पॉकेटेड पॉकेट्स हैं, तो उनको काम करने में वैसे कमजोर आएगा। तो कुल मिला के बात क्या आ रही है कि अगर ये जो लेटर इशू किया है ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का पार्ट बन जाता है तो फिर देखो मुश्किलें पॉलिटिकल पार्टीज़ की बढ़ जाएंगी। अब यहाँ पर एक चीज़ और आप ऐड कर सकते हो कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम जब लाई गई थी ना, उस टाइम पर भी बहुत सारी चीज़ें कही गई थी कि भाई दो नंबर के पैसे को पता पड़ जाएगा, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर फंडिंग आ रही है तो उसका, उससे जो डोनर है, जो डोनेट करने वाली पार्टी है, माइंड डोनेट करने वाले इंडिविजुअल्स या ग्रुप्स हैं, उनकी प्रोटेक्शन हो पाएगी उस तरीके से। पर इस स्कीम के ऊपर भी बहुत सारे एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम पे। तो कुल मिलाकर के Electoral Reforms की तो रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब ये जो फंडिंग की बात आती है ना, फंडिंग के लिए एक आइडिया आता है, दैट इज स्टेट फंडिंग। और वो स्टेट फंडिंग क्या बोलता है, सीधी सी बात है कि प्रीवियस इलेक्शंस में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने कैसा क्या परफॉर्मेंस दी है उसके हिसाब से एक फंड क्रिएट किया जाए और उस फंड में से परफॉर्मेंस बेसिस पे पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा एलोकेट किया जाए, जिससे कि मनी एंड मसल पावर का जो यूज़ होता है वोटर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, उनको कंट्रोल करना पॉसिबल हो सके। अब आपके लिए टास्क क्या है जी, Electoral Reform से रिलेटेड एनसीईआरटी का कंटेंट है। एक तो टेंथ क्लास की एनसीईआरटी की बुक है, उसमें Electoral Reform से रिलेटेड पॉलिटिकल पार्टीज और वो सारे से डिटेल में एक चैप्टर है, और एक आपको Electoral Reform से रिलेटेड चैप्टर पढ़ना है क्लास इलेवेंथ की Indian constitution at work book है ना, उसका, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है डियर अननोन फ्रेंड आर्टिकल है। आर्टिकल जो है बेसिकली आपको मैंने बता ही दिया था, Medical Termination of Pregnancy Act से संबंधित है, जिसपे सुप्रीम कोर्ट की रिसेंट रूलिंग आई है। क्या कहा कि मैरिड हो अनमैरिड हो, सभी तरीके की वुमेन, अब वुमेन में भी क्या हमने कल देख लिया था, सिस जेंडर, दैट मीन्स हर तरीके के जेंडर को अलाउ कर दिया गया है कि भाई अगर वो प्रेग्नेंट हैं और वो अगर अब अबॉर्शन करवाना चाहते हैं तो। सिस जेंडर का मतलब तो वो जिनका जन्म का और अभी का जो जेंडर है वो सेम है, ठीक है, एक्सप्रेशन बिहेवियर सब सेम है। और ट्रांसजेंडर का मतलब क्या होता है कि जन्म के टाइम पे डॉक्टर ने तो जेंडर अलग दिया था और आज के टाइम पर बिहेवियर और एक्सप्रेशन है वो डिफरेंट है, मैच नहीं कर रहे, तो ट्रांसजेंडर। और इसके अलावा जो जेंडर्स का जो क्लासिफिकेशन है वो हमने कल देख लिया था अच्छे से डिटेल में, ठीक है। कल का जो हमारा एक्सप्लेन पेज का डिस्कशन था उसका लिंक, लिंक शेयर कर दूंगा, या फिर कल का ही है, कल का मतलब पाँच तारीख का, तो आप वो देख लेना प्रीवियस वीडियो। तो वो चीज़ें क्या शो कर रही हैं कि इंटरप्रिटेशन इस तरीके से दी है सुप्रीम कोर्ट ने, अभी का जो केस था वो बहुत ही ज़्यादा ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट को कवर करने की बात हो चुकी है। तो ऐसे में यहाँ पर राइटर, अ, शमीना दलवई जी और अश्मिता सिंह जी का ये कहना है कि मैटर जो Medical termination of pregnancy act है ना, उसमें marital rape को भी कंसिडर किया गया है। वैसे देखा जाए तो अभी हमारे यहाँ पर क्रिमिनलाइज नहीं किया हुआ है, पर अगर marital rape that means husband जो है वो फोर्सफुली इंटरकोर्स करता है अपनी वाइफ के साथ में और वाइफ कंसीव कर लेती है, तो वाइफ का पूरा राइट है कि वो marital rape का नाम लेकर के और अपने फीटस को अगर अबोर्ट करवाना चाहे 24 हफ्तों से पहले पहले तो वो करवा सकती है। हाँ, वैसे तो 20 तक तो ए, एक, एक मेडिकल प्रैक्टिशनर है वो रिव्यू करेगा केस को, और 20 से 24 हफ्ते का अगर फीटस है तो फिर बाद में दो मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं वो वो डिसाइड करेंगे। मुद्दा आपको पता ही है कि मणिपुर की एक लड़की, ठीक है, आ, उसके पार्टनर ने मतलब इस तरीके से प्रोमिसेस कर लिए कि भाई शादी करेंगे, पर शादी करने से मना कर दिया और बच्चा कंसीव हो गया। तो उसके बाद में फिर बाद में वो लड़की ने अपनी तरफ से दिल्ली हाई कोर्ट में मुद्दा पेश किया कि भाई ऐसे ऐसे करके मेरे साथ ट्रेजेडी हो रही है, मैं कैसे सर्वाइव करूंगी, मेरे लिए बहुत मुश्किलें हो जाएंगी। फिर दिल्ली हाई कोर्ट ने तो मना कर दिया कि बोला आप अनमेरिड हो, अनमेरिड का तो डेफिनेशन ही नहीं अवेलेबल है इसमें medical termination of pregnancy act में। और फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा गया तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से ब्रॉडर आइडियाज़ ओपन कर दिए। अब देखो marital rape की अगर बात करें तो हम सोसाइटी में अभी तक इसको मॉरल ऑफेंस नहीं मानते। मतलब इसका ये हुआ कि एक अगर आप देखो सोशल नॉर्म्स या वैल्यू सिस्टम में कि मेल काउंटर पार्ट अगर फीमेल जो कि मैरिज के बेसिस पे टाइड है तो फीमेल के ऊपर अगर अपनी फोर्सेज अप्लाई करे तो उसको काउंटर करने के लिए हमारे पास में कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। और जब तक सोसाइटी में या वैल्यू सिस्टम में इन चीज़ों को कंसिडरेशन नहीं मिलेगा तब तक आप कितना ही कानून लेकर के आओ, आप इंप्लीमेंट करोगे इन चीज़ों को तो मुश्किलें आएंगी। ठीक है। फिर राइटर जो है वो बोल रही है कि जो मैरिज का जो बॉन्ड है उसके बेसिस पे ये होता है कि आप देख सकते हो कन्यादान का नाम लेकर के डॉटर को बेसिकली इस तरीके से दिया जाता है जैसे कोई गिफ्ट हो। ठीक है। इसके अलावा राइटर बोलना चाह रही है कि अनमेरिड वुमन है तो उन उनका भी तो एक राइट, अनमेरिड वुमन है अगर वो बच्चा कंसीव कर ले तो उनका भी तो खुद का पर्सनल राइट होता है ना, तो मैरिड वुमन का भी अपना खुद का पर्सनल, खुद के वॉम्ब पे, खुद के गर्भ पर खुद का अधिकार होना चाहिए। पर मुद्दा क्या है यहाँ पर कि 1950 मतलब हम जब से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्समेंट में आया ना तब से लेकर अभी तक ये मुद्दा हमेशा से हाईलाइट रहा है जुडिशरी के सामने कि अगर एक मैरिज अनहैप्पी है, that means husband wife की शादी हो गई, हस्बैंड वाइफ बन गए, लड़का लड़की दोनों, पर वो खुश नहीं है, तो भी उसके बावजूद उनको अपनी लाइफ कंटिन्यू करनी पड़ती है, तो उस मुद्दे को कैसे सॉर्ट आउट किया जाए। तो इसके लिए 1983 का एक केस है जिसमें आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने अपनी बात कही। केस का नाम है टी सरिता वर्सेस वेंकटा सुब्बैया। इस केस में क्या कहा आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए वुमेन को प्रेशराइज नहीं किया जा सकता शादी के बंधन में भी, और बॉडी की जो ऑटोनॉमी है वो वुमेन के खुद के हाथ में रहेगी। तो ये तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का के, केस है, जबकि इसके अलावा दो केसेस हो रहे हैं जिसमें एक तो दिल्ली हाई कोर्ट का केस है हरविंदर कौर वर्सेस हरमिंदर सिंह चौधरी, और दूसरा केस है सुप्रीम कोर्ट का सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार चड्डा। इनका ये कहना है इस केस में, इन दोनों केसेस में दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना रहा कि रिलेशनशिप में जिस तरीके से हम देखते हैं, मैरिटल रिलेशनशिप की बात हो रही है, है ना, तो यहाँ पर हम ये कहते हैं कि हाँ कंपेनियनशिप होनी चाहिए, एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए, लव होना चाहिए, अफेक्शन होना चाहिए, कंफर्ट होना चाहिए। एग्जैक्टली वैसे ही जैसे हम नॉर्मली मान लो कि हस्बैंड वाइफ के बीच में लड़ाई हो गई, ठीक है, और उनके बीच में अगर कोई सेटलमेंट नहीं हो रहा है, बातचीत नहीं हो रही है, तो उनके बीच में एक कह सकते हैं ना कि फिजिकल जो रिलेशनशिप है वो एक उतनी स्ट्रेंथ के साथ कंटिन्यू हो, वो इतना पॉसिबल नहीं है। पर वो चीज़ छोड़ दी किस पे? समाज पर। या फिर कह दो कि यहाँ पर एक कह सकते हैं ना फौरी तौर पे बात कह दी। ऊपर वाले में तो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने क्या बोला कि बॉडीली ऑटोनॉमी है वुमेन की, ठीक है, वो मना कर दे कि भाई कुछ नहीं करना तो कुछ नहीं करना, दैट्स इट. और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो इन दो केसेस में जजमेंट आए हैं या फिर अपना जो ओपिनियन दिया है उसमें क्या कहा गया है कि अफेक्शन, लव, कंफर्ट, ये सारी चीज़ें देखने वाली होती है। पर जब मुद्दा ही आ जाए कि बंदा शराब पी करके फिर बाद में अगर हरकतें करे, कुछ गलत हरकतें करे या प्रेशराइज करे, तो फिर मुद्दा बिगड़ जाता है। पर यहाँ पर क्या कहा गया है, जनरलाइज मैनर में बोल दिया। तो यहाँ पर पॉइंट राइटर एक ही चीज लेकर के आ रही हैं कि अनमैरिड वुमेन का अगर खुद के वॉर्म पर अधिकार है तो मैरिड वुमेन पर किसका, मैरिड वुमेन पर खुद, मैरिड वुमेन का खुद के वॉर्म पर अधिकार होना चाहिए कि नहीं, एक तो ये। दूसरा मुद्दा ये है कि अनमैरिड वुमेन पे मैरिड वुमेन पे अगर घर वालों का या हस्बैंड का अधिकार चलता है तो फिर अनमैरिड वुमेन पे किसका चलेगा। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर पॉइंट जो है वो ये कि भाई हम वुमेन जो हैं वो सिटीजन्स भी हैं कि नहीं, हमें ये तो बता दो कि कहाँ पर हम हमारे हिसाब से हमारे डिसीजन ले सकें। मुद्दा आता है फिर महाभारत का कि जब कुंती ने द्रौपदी को पांचों भाइयों में बराबर बांटने की बात कर दी थी, ठीक है, जिससे कि वो लड़े नहीं। अरेबिक में भी फितना करके एक कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है, उसमें वुमेन को इस तरीके से रखा जाता है कि मेल काउंटर पार्ट जो है वो सेक्सुअली एग्रेसिव ना हो, तो इसके लिए उनको हिजाब, नकाब ये पहना करके रख दिया जाता है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो सोसाइटी में जो अभी सिनेरियो क्रिएट हो रहा है ना, उस सिनेरियो में बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं किसके लिए, पर्टिकुलरली वुमेन काउंटर पार्ट्स के लिए, फीमेल काउंटर पार्ट्स के लिए। तो बोला ये थोड़ा सा हमें समझने की ज़रूरत है। तो ये केसेस थोड़ा आप समझ लेना, ठीक है। डिस्कशन यही खत्म है। Thank you very much.